हेलो स्टूडेंट्स, आज का क्वेश्चन है find the measure of the exterior angles of the polygon. ठीक है, देखो यहाँ पे वैसे तो उसने एंगल हमें सभी दे दिए हैं, लेकिन एक्स की फॉर्म में दे रखा है, तो हमें बेसिकली निकालना क्या है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। देखो ये चार दे रखे हैं, इसके चारों exterior एंगल हमें दे रखे हैं। तो exterior एंगल हम मान ले ए का exterior angle B C D चारों हमें दे दिए हैं। तो हमें एक प्रॉपर्टी पता है जो मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताई थी लास्ट, ठीक है, क्या थी प्रॉपर्टी कि we know that, we know that क्या पता है, हम क्या जानते हैं, the sum of, the sum of the exterior angles of a polygon क्या होता है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ उसे जरूर, इस 360 डिग्री। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इन सारे एंगल्स को सम करेंगे। तो पहले ए पे जो दे रखा है, ए का exterior एंगल, उसे मैं लिख देती हूँ x plus twenty five plus B वाला क्या है x, और सी वाला है x माइनस टेन डिग्री, और डी पे है टू एक्स। इनका सम कितना होना चाहिए, 360 डिग्री होना चाहिए। हमारी exterior एंगल प्रॉपर्टी बताती है। अब यहाँ पे देखो एक्स एक्स को देख लो आप, एक्स प्लस एक्स तो हो गया one plus one two x, three x, three x और ये वाला टू एक्स, तो कितने होगा टोटल फाइव एक्स। कितना हो गया फाइव एक्स। अब हम देखेंगे नंबर को, तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर माइनस टेन है, तो plus twenty five minus ten, ठीक है, equals to three sixty degree. अब क्या करेंगे नेक्स्ट, हम नंबर को जो है इसको हम पहले सॉल्व कर लेते हैं। ट्वेंटी फाइव से अगर हम टेन को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, फिफ्टीन आएगा, किसका, प्लस का आएगा, है ना, तो वो मैंने लिख दिया यहाँ पर। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, देखो फाइव एक्स को हम इधर ही रहने देते हैं और इस नंबर को फिफ्टीन को दूसरी साइड पर ट्रांसपोज करके ले जाते हैं। तो थ्री सिक्सटी माइनस फिफ्टीन है ना, कितना हो जाएगा, टेन से फाइव गया तो फाइव, और यहाँ पे कितना बच गया फाइव, फाइव से वन गया फोर, और ये हो गया हमारा थ्री फोर्टी फाइव। ठीक है, थ्री फोर्टी फाइव हो गया। हमें तो क्या निकालना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है ना, तो हम क्या करेंगे, x is equal to three forty five upon five, five से डिवाइड किया तो फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो हमारी एक्स की वैल्यू निकल गई। एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ गई, सिक्सटी नाइन डिग्री। ठीक, लेकिन हमें तो उसने सारे exterior एंगल निकालने के लिए बोला है। तो देखो ए पे जो है, ए पे क्या दे रखा है, एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव, तो एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा? X की वैल्यू सिक्सटी नाइन और ये ट्वेंटी फाइव दोनों को ऐड करा, nine five fourteen one carry over और सिक्स और थ्री नाइन, ये तो हो गया नाइन्टी फोर, ठीक। नेक्स्ट हम निकालेंगे आ, दूसरा जो हमें दे रखा है, क्या दे रखा है? बी वाला। बी की वैल्यू तो एक्स हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो दोबारा निकालने की जरूरत नहीं, वो वहाँ पे क्योंकि सिर्फ एक्स है तो एक्स की वैल्यू तो हम ऑलरेडी यहाँ पर फाइंड आउट कर चुके हैं। ये हमने दूसरे वाले की कर दी, ठीक है। अब हम जाएंगे सी पर, तो सी की वैल्यू क्या दे रखी है? X minus ten. X minus ten तो क्या हो जाएगा हमारा, एक्स की वैल्यू हमने निकाल दी है सिक्सटी नाइन माइनस टेन, तो कितना हो गया? फिफ्टी नाइन, है ना, कितना हो गया? फिफ्टी नाइन। अब एक बचा टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू तो हमें पता है, तो टू एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टू इंटू एक्स की वैल्यू हमने कितनी निकाली थी? सिक्सटी नाइन, ठीक है, तो <clears throat> ये हो जाएगी वन थर्टी एट डिग्री, ठीक। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है please please like share subscribe जरूर करें, फॉलो ज़रूर करें।